अस्सलाम वालेकुम hi dear guys welcome back to my channel and welcome back to a brand new video. उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और फुल टाइम मज़े में होंगे। और आज मैं बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ, तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, मिस मत कीजिएगा। और प्रीवियसली जो मैंने वीडियो बनाई है आप लोगों ने बहुत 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 ज़्यादा पसंद की है, आपने बहुत अच्छा रिस्पांस दिया है वीडियोस के ऊपर, तो उसके लिए थैंक यू सो मच मेरे दिल से, दिल की गहराइयों से। लेकिन मुझे आप लोगों से एक शिकायत भी ज़रूर है, क्योंकि मैंने आप लोगों के लिए एक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग गिव अवे रखा था कि थाउजेंड सब्सक्राइबर्स पूरे होने की खुशी में आप लोगों को मैं ढेर सारा makeup गिफ्ट करने वाली थी, लेकिन आप लोगों ने जनाब उसके ऊपर अच्छा रिस्पांस नहीं दिया। अभी तक मेरे थाउजेंड सब्सक्राइबर्स भी कंप्लीट नहीं हो चुके, जो कि आप लोगों के लिए बिल्कुल भी मुश्किल काम नहीं है। तो अगर आप लोग सजेस्ट करें तो मैं उस गिव अवे की थोड़ी सी स्ट्रेटजी चेंज करके रख देती हूँ। उसमें से कुछ चीज़ें मैं 500 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट होने पर आप लोगों को दे दूंगी, देन हम लोग 700 पे रख लेंगे, देन हम लोग 800 पे रख लेंगे। इस तरह करते करते हम लोग 1000 तक कंप्लीट करते हैं, मतलब 1000 होने का वेट नहीं करेंगे, ठीक है। तो अगर आप लोगों को मेरा ये आइडिया अच्छा लगा है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, तो हम लोग ये स्ट्रेटजी भी अडॉप्ट कर सकते हैं और आपको चीज़ें मिल सकती हैं जल्दी, ठीक है जनाब। और अब आप लोग देख रहे होंगे कि मेरे सामने ये ब्रशेज़ ही ब्रशेज़ क्यों पड़े हुए हैं और ये एक ग्लिटरी सा बॉक्स, खूबसूरत सा बॉक्स क्या है, ठीक है। थोड़ा सा सरप्राइज़ है आप लोगों के लिए। मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर अपने ब्रशेज़ शेयर करने वाली हूँ कि मैं कौन से ब्रशेज़ यूज़ करती हूँ, कौन से नहीं करती, कौन से पसंद हैं, कौन से मुझे नहीं पसंद, तो सब कुछ इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए आप लोगों ने एंड तक देखनी है। ये एक कंपैरिजन वीडियो है और इसमें मैं टू डिफरेंट टाइप्स के ब्रशेज़ का कंपैरिजन करने वाली हूँ। फर्स्ट मेरी राइट साइड के ऊपर मेरे पास मौजूद हैं ये रियल टेक्निक के ब्रशेज़ हैं, फोर ब्रशेज़ हैं, लेकिन ये ओरिजिनल नहीं है, ये ड्यूप है, तो ये मैं सबसे पहले बताती चलूँ। और मेरी लेफ़्ट साइड पे जो ब्रशेज़ हैं वो हैं जनाब beautify by Amna के ब्रशेज़, ये देख लें, इसके ऊपर मेंशन किया गया है और बहुत ही प्यारा पिंक सा, बेबी पिंक सा कलर है। और आप इसका बॉक्स देखें कि कितना खूबसूरत ग्लिटरी सा बॉक्स है इसका। मुझे इसका बॉक्स बहुत ज़्यादा पसंद था जनाब, इस बॉक्स के लिए ही मैंने ब्रशेज़ ऑर्डर कर दिए। <laughs> चलें जी, सबसे पहले मैं इन ब्रशेज़ को साइड पे रख देती हूँ क्योंकि ये तो आप लोगों को नज़र आ रहे हैं और ये वाला बॉक्स आप लोगों को बहुत अट्रैक्टिव फील हो रहा होगा और आपका दिल कर रहा होगा मैं इसको जल्दी से ओपन करूँ। तो सबसे पहले मैं इसको साइड पर रखकर आपको ये वाला बॉक्स ओपन करके दिखाती हूँ। जनाब इसकी दोनों साइड पर इनका ये लोगो लगा हुआ है beautify by Amna का, बोथ साइड्स पे है। और चलें जी ओपन करके देखते हैं अंदर से कैसा है। टन टन, ये देखें जनाब, I hope so कि आप लोगों को अच्छे से नज़र आ रहा होगा इस वीडियो के अंदर। ये देखें जनाब, इस किस्म का ये बॉक्स है, इसके अंदर हम लोग अपने सारे ब्रशेस भी रख सकते हैं और ये ऊपर से कवर हो जाता है। अगर हमने इनको यूज़ करना हो तो निकाल के ऐसे ही रखें हम अपने टेबल के ऊपर और इनको यूज़ करें। अगेन हम लोग इसको ऊपर से बंद कर सकते हैं ताकि डस्ट डर्ट वगैरह हमारे ब्रशेस के ऊपर ना पड़े, बहुत ज़्यादा सेफ़ रहते हैं। और ट्रैवल के टाइम पर भी ये बॉक्स पकड़ा और फ़ौरन से बैग में रखा, हमें अलग अलग ब्रश उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो इसलिए मुझे ये बॉक्स बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट लगता है, इसको यूज़ करना बहुत आसान है। चलें जी, बहुत ज़्यादा तारीफ़ें हो गई इस बॉक्स की। अब मैं आप लोगों को बताती हूँ इन ब्रशेस के बारे में। इनको बाहर निकाल लेते हैं और इसको रखते हैं साइड पे। जी जनाब, beautify by Amna टोटल हमें टेन ब्रशेस प्रोवाइड करता है और इसके अंदर हमारे पास फोर जो है फेस ब्रशेस हैं और सिक्स जो है वो आई ब्रशेस हैं। ठीक है जनाब, तो, तो वन बाय वन हम लोग फेस ब्रश को देख लेते हैं। सबसे पहले हमारे पास आ जाता है फाउंडेशन ब्रश। ये देखें कितना खूबसूरत ब्रश है। इस बॉक्स के बाद जिस चीज़ पर मैं फ़िदा हुई थी वो है इनका ये फाउंडेशन ब्रश। ये देखें कितना खूबसूरत ब्रश है। आ, मुझे ये बहुत ज़्यादा पसंद आया, बहुत डिफरेंट था। बाकी जितने भी ब्रांड्स हैं उनसे ये डिफरेंट था, तो मुझे ये बहुत अच्छा लगा, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी है। तो नेक्स्ट है हमारे पास इनका ब्लश ब्रश और ये भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। ये थोड़ा सा फ्लैट है, बिल्कुल पाउडर ब्रश की तरह नहीं है। इसकी शेप थोड़ी सी फ्लैट है लेकिन आगे से ये फ्लफ़ी है, इसलिए ये भी बहुत अच्छा है। नेक्स्ट है हमारे पास इसका पाउडर ब्रश। ये देखें ये कितना कितना ज़बरदस्त है, ये भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है और देखें इसके ब्रिसल्स कितनी ज़्यादा डेंस्ड हैं, बहुत ज़्यादा फ्लफ़ी सा ब्रश है, ये भी बहुत अच्छा है पाउडर ब्रश। और नेक्स्ट है हमारे पास कॉन्टोर ब्रश, जिसको एंगल ब्रश भी कहते हैं क्योंकि ये साइड से थोड़ा सा टिल्टेड होता है, इसलिए इसको एंगल ब्रश भी कहते हैं और ये कॉन्टोरिंग के लिए यूज़ होता है। नॉर्मली हम लोग ज़रूरी नहीं है कि एक ब्रश को हम लोग सिर्फ एक पर्पज़ के लिए ही यूज़ करें, ये आपके ऊपर टोटली डिपेंड करता है कि आप एक ब्रश को किस तरह से यूज़ करते हैं। मैं इसको इवन अपनी अंडर आई को सेट करने के लिए भी यूज़ कर लेती हूँ, इसको मैं ब्लश लगाने के लिए भी यूज़ कर लेती हूँ, कंटोरिंग के लिए, ब्रॉन्जिंग के लिए, इवन मैं इसको हाइलाइटर अप्लाई करने के लिए भी यूज़ कर लेती हूँ। इसलिए ये टोटली आप पर डिपेंड करता है कि आप एक ब्रश यूज़ करके अपना सारा makeup कर लें पूरे फेस का, या फिर आप पूरे फेस के लिए डिफरेंट ब्रशेस यूज़ करें। It's totally up to you. कोई ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा ब्रशेस को बाय करें और यूज़ करें।
नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं इनके आई ब्रशेज़ आई ब्रशेज़ के अंदर हमारे पास सबसे पहले है ये फ्लैट ब्रश। ये बहुत बहुत ज़्यादा काम का ब्रश है। मैं सबसे पहले क्या करती हूँ कि फाउंडेशन को लेती हूँ अपने हाथ पर और यहाँ से लेके थोड़ी थोड़ी पूरी अपने फाउंडेशन को फैला लेती हूँ अपने पूरे फेस के ऊपर। तो हम लोग इससे अपनी आईब्रोज़ को भी डिफ़ाइन कर सकते हैं। कंसीलर अप्लाई करने के लिए भी ये बहुत ज़्यादा काम आता है। मतलब मल्टीपर्पज़ ब्रश है ये, इसमें से बहुत अच्छा ब्रश है। नेक्स्ट है हमारे पास ये एक डेंस्ड सा ब्रश है, ये देखें आप कैसे दिखाऊं मैं, ये देखें इसके ऊपर तो लिखा हुआ है कि ये लार्ज क्रीज डिफाइन करने के लिए ब्रश है, लेकिन मोस्टली मैं इसको, मुझे तो लगता है कि इससे क्रीज डिफाइन करना ज़रा मुश्किल है क्योंकि इसके जो ब्रिसल्स हैं वो काफ़ी डेंस्ड हैं, तो ब्रश को आसानी से मूव करना मुझे थोड़ा सा मुश्किल लगता है, इसलिए इस ब्रश को मैं अपने जो भी फेस के ऊपर डार्क स्पॉट्स होते हैं उनके ऊपर कंसीलर अप्लाई करने के बाद मैं हल्का सा इसके साथ उसको सेट कर देती हूँ, क्योंकि ये बहुत डेंस्ड है और जो भी डार्क सर्कल्स वगैरह हैं उन एरियाज़ को भी सेट करने के लिए मैं ये वाला ब्रश यूज़ करती हूँ। ये बहुत काम का ब्रश है। इन इस पूरे सेट में से अभी तक जो मेरे फेवरेट ब्रश हैं वो ये तीन ब्रश हैं, ठीक है। बाकी इतने ज़्यादा मुझे पसंद नहीं है, इनमें से ये जो तीन ब्रश हैं ये बहुत बहुत ज़्यादा काम के ब्रश हैं। और नेक्स्ट है हमारे पास ब्लेंडिंग ब्रश। ये आइज़ की ब्लेंडिंग के लिए ब्रश है, ये देखें। और सबसे मज़े की बात है ये वाइट कलर में मुझे बहुत अच्छे लगे हैं, बहुत अडोरेबल से लगते हैं ये। और ये हो गया हमारा ब्लेंडिंग ब्रश। नेक्स्ट है हमारे पास ये वाला पॉइंटर ब्रश। ये वाला ब्रश भी बहुत काम का है। ये जब हम लोग अपना makeup आईज़ makeup कंप्लीट करते हैं तो अपनी आइज़ की जो लोअर लैश लाइन होती है उसके ऊपर भी हम लोग ब्राउन शेड अप्लाई करते हैं, तो मैं उसके लिए ये वाला ब्रश यूज़ करती हूँ। ये देखिए है ब्लेंडिंग ब्रश है, लेकिन ये पॉइंटर ब्रश इसको कहते हैं, पेंसिल ब्रश भी बाज़ औक़ात कह लेते हैं इसको। तो इसके ऊपर सिंपली लिखा हुआ है ब्लेंडिंग ब्रश, ठीक है। तो ये ब्रश भी बहुत अच्छा है। नेक्स्ट है हमारे पास ये देखें जनाब आईब्रो ब्रश। ये वाला ब्रश भी बहुत ज़बरदस्त है, मुझे ये भी बहुत पसंद है। इससे हम लोग अपनी आईब्रोज़ को भी फिल कर सकते हैं। देन हम लोग इसके साथ अगर इसको साफ़ रखें तो हम लोग अपनी आईब्रोज़ को डिफ़ाइन करने के लिए, जैसे हम लोग कंसीलर अपनी आईब्रोज़ की साइड के ऊपर अप्लाई करते हैं कि हमारी आईब्रोज़ और नीट होके नज़र आएँ, तो उसके लिए भी इसको यूज़ कर सकते हैं। और लास्टली हमारे पास है ये लाइनर ब्रश। लाइनर ब्रश बहुत ही ज़्यादा एवरेज सा ब्रश है, कोई ख़ास मुझे पसंद नहीं है, ना ही मैंने आज तक इसको यूज़ किया है। हाँ, एक दफ़ा यूज़ किया था मैंने इसको ग्लिटर अप्लाई करने के लिए अपनी आई लाइनर के साथ साथ मैंने ग्लिटर अप्लाई करना था तो उसके लिए मैंने इसको यूज़ किया था। नॉर्मली मैं इसको यूज़ नहीं करती क्योंकि ये इतना प्रिसाइज नहीं है, इसके ब्रिसल्स बहुत फैले हुए हैं, ये देखें, ये आप देख सकते हैं। तो इसलिए मुझे ये ज़्यादा पसंद नहीं है। ठीक है जनाब, ये हो गए beautify by amna के सारे brushes. अब आप लोगों को आइडिया हो गया होगा कि beautify by amna के brushes के अंदर कौन-कौन से ब्रश आते हैं। तो जनाब ठीक है, मैंने आप लोगों को beautify by amna के सारे brushes दिखा दिए हैं कि वन बाय वन बताया है कि कौन सा ब्रश कैसा है और कौन सा मुझे पसंद है, कौन सा नहीं पसंद। तो इनको हम लोग कर देते हैं साइड पे। तो अब मैं आप लोगों को दिखाती हूँ जनाब इसका कंपैरिजन। अब मैं आप लोगों को दिखाती हूँ real technique के ये वाले brushes जो कि ओरिजिनल नहीं है। अगेन मैं आप लोगों को बता दूँ ये ड्यूप है, लेकिन ये ड्यूप इतनी कोई फिट किस्म की ड्यूप है, इतने ज़बरदस्त हैं कि सबसे पहले मैंने ये वाले बाय किए थे, ये पूरा सेट मैंने लिया था। आ, ये पूरा सेट I think मैंने फोर थाउजेंड के अंदर बाय किया था और इसके साथ मुझे कुछ गुडीज़ भी मिली थी, काफ़ी अच्छी डील हो गई थी इनकी। आ, लेकिन आ, बाद पहले मैंने ये वाले बाय किए थे, then मैंने ये वाले फोर brushes लिए थे, ये मैंने लिए थे सेवन हंड्रेड के, ठीक है। तो सेवन हंड्रेड में मुझे ये फोर ब्रश मिले थे। इसके अंदर एक मुझे ये मिला है पाउडर ब्रश, ये भी मल्टीपर्पज़ ब्रश की तरह हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ हम ले हम लोग ब्रॉन्ज भी कर सकते हैं, ब्लश भी अप्लाई कर सकते हैं और फेस को भी सेट कर सकते हैं। तो एक ये ब्रश है। नेक्स्ट है हमारे पास एक ये वाला ब्रश। इसके साथ मैं मोस्टली अपने फेस के ऊपर बेस अप्लाई करने के लिए इसको यूज़ कर करती हूँ। ये मुझे इतना पसंद है, इतना पसंद है कि समझें कि इन सारे brushes में से मोस्ट फेवरेट ब्रश मेरा ये वाला है, क्योंकि बेस अप्लाई करने के लिए मुझे ये सबसे अच्छा लगता है। ये भी मैंने आपको बताया था ये मुझे बहुत पसंद है, लेकिन जब मैंने इस ब्रश को यूज़ किया तो मुझे इसके कंपैरेटिवली ये वाला जो ब्रश है, ये जो लोकल मार्केट से मैंने मतलब लिया है, ड्यूप है, ये ज़्यादा अच्छा है। इसके ब्रिसल्स भी सॉफ्ट हैं, लेकिन जो मज़ा इसको यूज़ करने का है ना वो इसका भी नहीं है, ठीक है। और नेक्स्ट हमें इसके अंदर एक ये वाला ब्रश मिला है, ये बिल्कुल स्मार्ट सा ब्रश है। ये भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि ये मुझे यूज़ करना अच्छा लगता है अपना फेस के ऊपर हाइलाइटर अप्लाई करने के लिए, ठीक है।
क्योंकि इन सब ब्रशेज़ में से कोई भी ब्रश स्पेसिफिकली हाइलाइटर अप्लाई करने के लिए कोई ब्रश नहीं है। तो ये बहुत ज़्यादा प्रिसाइज सा ब्रश है जिसको मैं अपनी चीक बोन्स को हाईलाइट करने के लिए यूज़ कर सकती हूँ। मुझे ये बहुत अच्छा लगता है। और नेक्स्ट है हमारे पास लास्ट बट नॉट लीस्ट, ये है हमारे पास एक छोटू सा ब्रश जो कि डेंस्ड है और ब्लेंडिंग ब्रश के तौर पर भी यूज़ किया जा सकता है। इसमें इसका जो कंपैरिजन है, इसमें एक ब्रश है उसके साथ है ये वाला ब्रश, ठीक है। ये दोनों ब्रश तकरीबन ये मिलते जुलते हैं, लेकिन इसके ब्रिसल्स जो हैं वो शॉर्ट हैं और ये वाले लॉन्ग हैं थोड़े। तो इससे ब्लेंडिंग करना, इस ब्रश से ब्लेंडिंग करना आसान है, इस ब्रश से ब्लेंडिंग करना मुश्किल है, ठीक है। तो इसलिए ये वाला ब्रश डेंस भी है और इसके ब्रिसल्स लार्ज भी हैं, तो मुझे ये ब्लेंडिंग के लिए ये ब्रश बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है। और अगर अब हम लोग इन ब्रशेस के कंपैरिजन की बात करें तो मुझे beautify by amna के ब्रशेस से ज़्यादा अच्छे real technique के ये ड्यूप मुझे ज़्यादा अच्छी लगती है, ठीक है जनाब। ये मैंने डील में बाय किए थे फोर थाउजेंड के और साथ में काफ़ी सारी गुडीज़ भी मिली थी, वो एक अच्छी डील थी। लेकिन यूज़ करने की बात है कि मैं जब भी अपना पाउडर ब्रश या ब्लश ब्रश यूज़ करती हूँ तो मैं इस इस तरह से यूज़ नहीं करती, मैं अपने ब्लश को ऐसे ऐसे अप्लाई करती हूँ। तो जब मैं ये फेस के ऊपर ऐसे करती हूँ तो मुझे जो इसके ये ब्रिसल्स हैं बहुत ज़्यादा हार्श लगते हैं अपनी स्किन के ऊपर, तो मुझे ये बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। लेकिन जब मैं real technique के इस ब्रश के साथ अपना ब्लश अप्लाई करती हूँ तो मुझे बहुत सॉफ्ट फील होता है, ठीक है। ऐसे फील करने से तो दोनों ब्रश ही सॉफ्ट लगते हैं, लेकिन असल में ब्रशेस का तब पता चलता है कि जब आप अपने फेस के ऊपर उनको फील करते हैं, ठीक है। तो इसलिए मुझे ये वाले ब्रश बहुत ज़्यादा सॉफ्ट लगते हैं, ये भी अच्छे हैं, ये भी आप बाय कर सकते हैं, मेरी तरफ से ये भी रिकमेंडेड हैं, लेकिन ज़्यादा अच्छे ये वाले हैं। तो जनाब ये था मेरा आज का ब्रशेस का review. ये वाले ब्रशेस मैंने खुद यूज़ किए हैं, एक्सपीरियंस किए हैं, इसलिए मैंने बिल्कुल ऑनेस्ट review दिया है आपको। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को समझ आ गई होगी, क्योंकि मैंने वन बाय वन सारे ब्रशेस का आप लोगों को बता दिया है। आपको समझ आ गई होगी आपके कौन से ब्रशेस आपको लेने हैं, या आपकी स्किन टाइप कैसी है, या आपकी नेचर कैसी है, आपको किस किस्म के ब्रशेस चाहिए होते हैं। देखने में ये वाले ब्रश बहुत ज़्यादा क्यूट लगते हैं, इसका बॉक्स भी बहुत ज़्यादा क्यूट है, लेकिन ये वाले ब्रशेस भी बहुत ज़्यादा क्यूट हैं। ये देखें कितने प्यारे कलर हैं इनके और बहुत स्मॉल से ब्रश है, तो मुझे ये वाले ब्रश ज़्यादा अच्छे लगते हैं। ठीक है जनाब, ये था मेरा आज का review. उम्मीद है कि आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो subscribe भी कर दीजिएगा, और बहुत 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 ज़्यादा अच्छा लगा है तो फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिएगा। तो मुझे दीजिए इजाज़त, टिल द नेक्स्ट, अल्लाह हाफिज़। तो मुझे दीजिए इजाज़त, टिल द नेक्स्ट, अल्लाह हाफिज़।